अधिया प्रकास है इस वीडियो में मैं आपको इन इक्वेशन के बारे में बताऊंगा जो कि जेई और साथी साथ बोर्ट के लिए भी बहुत ही इंपोर्टेंट है तो चलिए सबते पहले इन इक्वेशन के डेफनिशन से स्टार्ट करते हैं definition कुछ इस तरह है and expression of the form fx greater than gx or fx less than gx or fx greater than or equal to gx and finally आपने पास fx is less than or equal to gx तो यह चार forms है इन चार forms के इन इक्वेशन आपको देखने को मिलेंगे example की बात करें तो जैसे कि यहां लिख रखा है 2x plus 4 is greater than 4x minus 6 और इसी तरह चाब बहुत सारे examples लिख सकते हैं तो यह तो भी इन इक्वेशन के definition की बात इसके बात हम लोग कुछ जेंदल rules की बात करेंगे जो इन इक्वेशन के लिए applicable है तो सबसे पहले rule number 1 की बात करते हैं rule number 1 है a term can be transferred from LHS to RHS with a change in its sign that is किसी भी term को आप LHS से RHS या फिर RHS से LHS transfer कर सकते हैं but transfer करने के बाद आपको उसके sign को change करना होगा प्लस में है तो दूसरे साइट लेया करके आप माइनस में कर दें माइनस में है तो उसे दूसरे साइट लेया करके प्लस में कर दें ऐसे example की बात करें तो अपने पास 2x plus 4 is greater than 4x minus 6 in equation दिया होगा अब मैंने क्या किया एक सवाले term को एक तरफ collect करने की कोशिश की तो 4x को मैंने RHS से LHS में लाने की कोशिश किया तो इधर 4x plus में है तो LHS में आकर यह minus में होगया उसी तरह मैंने 4 को LHS से RHS में बेजा तो plus 4 है इधर तो right and set आकर यह minus 4 होगया तो यह होगया rule no.1 अब बात करते हैं rule no.2 की तो rule no.2 कुछ इस तरह है the sign of inequality is changed on division यह मैं division के लिए यूज करूँगा और multiplication with a negative number यानी अगर किसी inequality को हम किसी negative number से divide करते हैं तो inequality का जो sign है वो change हो जाएगा change होने से मेरा मतलब है अगर वो greater जाए न है तो negative number से multiply या divide करने के बाद वो less जान हो जाएगा similarly अगर less जान है तो greater जान हो जाएगा अगर निगेटिव नंबर से multiply करते हैं तो एक्जामपल की बात करते हैं यहां लिगा का है जैसे minus 2x is greater than minus 10 है अगले step में मैंने minus 2 से दो द्रफ divide किया तो परले greater than equal to sign था अब भी मैंने इस less than कर दिया एक्स is less than minus 10 upon minus 2 तो अपना finally solution आ गया x less than 5 तो मैं negative number से divide किया है अगर यहां positive number से divide करते हैं तो inequality के sign में कोई भी फार्क नहीं परेगा यह ध्यान दगना है आपको तो यह तो हो गई कुछ rules की बात जो in equations के लिए अपलिकेवाल है अब जो finally अपना aim मैंनली वो यह है कि कोई भी in equation अपने को दिया हुआ है और उसे हमें solve करना है तो अगला adding अपना यही रहेगा solving an in equation तो यहां मैं यह बता दूँ in equations में अपने पास trigonometric आपी equation आ सकता है बट यहां दो मैं discuss कर रहा हूँ केवल और केवल polynomial in equation के तो दो category अपने पास सबसे पहला linear polynomial in equation और दूसरा category है rational polynomial in equation तो सबसे पहले मैं linear polynomial in equation के बात करूँगा और तब finally rational in equation पर जाओँगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं from linear polynomial in equation तो सबसे पहले linear polynomial in equation in general form के बात करें तो कुछ नहीं आपने पास in equation है तो in equation का आपने पास चार साइन है greater than, less than, less than or equal to या फिर greater than or equal to तो चुकि यह linear in equation है तो अपने पास दो एक expression होगा LHS में भी कोई भी linear polynomial होगा इसे मैंने zoom कर लिया px plus q तो यहां मैंने चार गंदे लिख रखा है a, b, p and q चारो constant वह भी number हो सकते हैं तो example की बात करते हैं जैसे मैंने example ले रखा minus 4x plus 6 is greater than minus 2x minus 6 तो आप देख सकते हैं यहां left hand side में भी अपने पास linear polynomial है, right hand side में भी linear polynomial है, तो ऐसे इन equation को solve करने के लिए, अपने को खीशिज की जवात में सिर्फ और सिर्फ जो हमने उपर basic rules पर रखा है दो rules उसे ही use करना है, मतलब अपने को turns ट्रांसफर करने होंगे सिर्फ तो मैंने वह ही किया आया, जो भी addiable वाले turns हैं उन्हें एक तरफ collect कर लिया, तो minus 4x, minus 2x को मैंने transfer किया, तो rule 1 से यह minus में है तो यह इदार आके plus में हो गया, उसी तरह constants, minus 6 इदर है और इदर से मैंने plus 6 को भी transfer कर लिया, तो plus 6 जाके दर minus 6 हो गया, तो finally क्या हो गया, आपने पास minus 4x plus 2x is greater than minus 6, minus 6, फिर मैंने जो solve किया, तो minus 4x plus 2x minus 2x हो गया, greater than minus 12, और यहां पे ध्यान देनी वाली बात है, यहां पे मैंने rule number 2 use किया है, यानि minus 2 से मैंने दों तरफ divide किया है, इसी लिए जो inequality है, उसका sign change हो गया, अब less than हो गया, क्यों? क्योंकि मैंने minus 2 से दों तरफ divide किया, जो कि एक negative number है, तो x less than हो गया, minus 12 upon minus 2, finally अपने माद solution आ गया, x less than 6, तो यह हो गया, इस इन equation का solution, solution काने से मतलब हुआ, x के वो सभी real values मैंने निकाल लिए, जो इस equation को satisfy करते होंगा, इस equation, इन equation के solution क्या आ गया, x less than 6, यानि 6 से छोटा, मैं कोई भी real number लूँ, तो वह real number इस equation को satisfy करेगा, इसी तरह से कोई भी linear equation हो तो, सिर्फ और सिर्फ आपको यह दो rule C यूज़ करने की ज़ुरत है, अब असानी ज़े solve कर पाएंगे, तो यह भी linear polynomial equation को solve करने की बात, अब अपना second है category, rational polynomial equation, तो अगर इसके general form की बात करें, तो इसका general form कुछ इस तरह है, px divided by qx is greater than or equal to 0, जहां px और qx वो है, वो कोई भी polynomials हो सकते हैं, कोई भी polynomials, बट यहां ध्यान रखने वारी बात यह है, कि चुकी qx denominator में है, इसलिए qx cannot be 0, qx वो 0 नहीं हो सकता, तो यह हो इस general form, एक्जामपल के बात करें, तो आप कोई भी polynomials ले लें, उन्हें divide कर दें, और सब greater than use करें, less than use करें, कुछ भी use करें, inequality का sign, तो वो अपना rational equation का लाएगा, तो यह तो हो गई इसके examples, अब जैसे कि मैंने पिछले पहले linear equation को solve करने को बताया था, अब आती है बात कि rational equation को solve कैसे करें, तो इसके लिए मैं आपको सबसे पहले intervals के बारे में बताना चाहूंगा, इसके बात फिर मैं वापस आऊंगा, rational equation को कैसे solve करते हैं, तो चली, intervals की बात करते हैं, तो interval, सबसे पहले interval की बात करें, तो interval कुछ नहीं है, interval simply set of real numbers है, यह set of real numbers को हमने compact form दे रखा लिखने का तरीका, वह interval है, तो तीन तरह के intervals होते हैं, जो math में use करते हैं, सबसे पहला closed interval, फिर दूसरा open interval, और finally तिसरा अपने पास semi open या उसे semi closed भी बोलते हैं, तो example की बात करते हैं, जैसे मैंने 2 to 4 यूज़ कर रहा है, तो यहां दें आप, कि दो तरह के brackets मैंने use कर रहे हैं, एक तुरा यह bracket जिसे big bracket बोलते हैं, और दूसरा category का bracket जो मैंने use कर रहा है, यह bracket जो है small bracket, तो big bracket का मतलब यह होता है, कि जिस भी int point के पास मैंने वो bracket लगा रखा है, इसका मतलब है, उस interval में वो int point included है, यानि यहां पर मैं देखू, तो two पे भी big bracket है, यानि two भी included है, four पे भी big bracket है, तो four भी included है, अगर open में आऊं, तो two पे small bracket है, small bracket का मतलब वो int point जो है मेरे interval में included नहीं है, तो वो जो भी number है वो उस interval में include नहीं है, तो बस अगर मैं इसकी बात करूँ सबसे पहले, two two four जोलों तरफ close जा अपने पास, इसका मतलब यह हुआ, कि इस interval में वो सारे numbers आ रहे हैं, जो two और four के बीच में लाई करते हो, और चुकि यहां पर मैंने big bracket लगा रखा है, between two and four, including two and four, यानि वो सभी real number जो two से बारा है, four से छोटा है, वो तो आएगा ही आएगा, साथी साथ, इंट points two भी included है और four भी included है, गर इसे मैं equality के sign से लिखने की कोशिस करूँ, तो कुछ ऐसे लिखूँगा, कोई भी real number x जो two से बारा है, या फिर two के equal to है, या फिर four से छोटा है, या फिर four के equal to है, यही close interval, इसी तरह से आप इसमें देख सकते हैं, बस difference इतना ही है, कि small bracket actually in the pointing foot है, नहीं है, बस इसी तरह से यह अपना होगा interval का concept है, जो की अपने को आगे use होगा, rational polynomial को solve करते हैं, तो इस वीडियो को मैं यही paint करना चाहूंगा, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तो वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, rational polynomial equation को solve कैसे करते हैं, yes, that's all for this video, thanks for watching.